जूँ अके गाइस तो शायद आपने लिया होगा यह नए डाय वी आपने डाय दिवाइस आता होगा बत देनाप सोचते होगे यह इसका Camera उतना अच्छा नहीं है इसका Camera न आ जानदार नहीं है तो मैंने कुछ ऐसे सेटिंग्स किये हैं अपने रेड्मी 4 में जो इस से रिकॉर्ड हो रहा है तो मेरे फोन ते इमिजेस बहुत अच्छा आते हैं और मैं चाहता हूं कि आपके फोन ने भी सेम हो तो क्या है वो सेटिंग्स मैं आज इस वीडियो में आपको वहीं दिखाऊंगा वेल्कम टुटेक एवर दोस्तों मैं वीडियो स्टार्ट करूँ उससे पहले मैं आसा को बोलना है तो थाइंक्यू कि आपके इतना सपोर्ट किया और हाँ अगर आपने इस वीडियो का उन्बॉक्सिंग नहीं देखा तो पर कार्ड में है वहाँ पर जाके जरूर देखिएगा तो पहले इसका फोटो लेजर चलिए और गाइस तो यह रहा है इमेज आपके सामने आप देख सकते ही इमेज ऐसा है तो चलिए अब मैं आपको सेटिंग्स दिखाता हूँ यहाँ फिर से मैंस को करता है लॉंग प्रेस रिसिंट बटन को उसके बाद यहाँ पे आपको क्य नीचे जाके आपके यहाँ पे कॉंट्रास साचुरेशन और शापने दिखना होगा तो सबसे पहले हम कॉंट्रास रूप करते हैं हाई साचुरेशन को भी करेंगे हाई और शापनेस को हम लोग रखेंगे नॉमल और और ऑटो इसकोजर सेटिंग्स यहाँ पर यह सेंटर अब आपका इमेज कॉलिटी और भी बेटर लेगा यहाँ मुझे आपको आपको देख रहा है कि कितना अच्छा डिफरेंस हो गया है लाइक आपको क्यामरा थिरू नहीं दिखर रहा है तो चलिए स्पिट से सेम तो सेम फोटो लेते हैं मैं अभी फोटो लेकि आता हूँ अब आपने इमेज देख लिए होगा कि कितना बड़ा डिफरेंस आया है दोनों इमेज़े में मैंने दोनों इमेज़े में इस फ्लैश को सेम तो सेम सेम पोजिशन में रखा था और अब आपने सब्स आप समझी करेंगे तो मैं और ज्यादा सैपल दिखा कि आपका टाइम अब आपने पुनना और अटिसमिम अड़ वीचिंग रिगनाचें को स्ब्सक्राइप में डे लाक्ति सब्सक्राइब करेंगे द्युराणना थालक्ति नू इल्च एक सिंगु देल कि नुग द्या इंटा बूल्चिंग्ड टाइंगे डिक नुटिश्णा ब्सक्षेसिए